हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मैं ममता, मैं आज आपके लिए साउथ इंडियन स्टाइल में नारियल की स्वादिष्ट चटनी की रेसिपी लेकर आई हूँ। पिछली बार मैंने इडली की रेसिपी शेयर की थी, पर मैंने चटनी की रेसिपी शेयर नहीं कर पाई थी। तो इस बार मैं आपके लिए नारियल की चटनी की रेसिपी लेके आई हूँ और बिल्कुल ये होटल स्टाइल में बनती है। होटल वाले इस तरह से ही बनाते हैं नारियल की चटनी। तो वीडियो में एंड तक बने रहें और देखिए मैं किस तरह से बनाती हूँ चटनी। तो देखिए दोस्तों, नारियल की चटनी बनाने के लिए हमने लिया है यहाँ पर नारियल की, नारियल को हमने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है इस तरह से। देखिए ये फ्रेश नारियल है, कच्चा नारियल है। तो एक कप हमने नारियल लिया है और ये हमने आधा चम्मच, इस चम्मच से हमने चना दाल लिया है और हमने आधा कप मूंगफली लिया है और यहाँ करी लीफ है, फ्रेश करी लीफ, इमली के पल्प्स है और हरी मिर्च है चार पाँच। तो जैसा आप तीता पसंद करते हो उसके अकॉर्डिंग डालें। और यहाँ पर गैस पर पैन चढ़ाएंगे, एक चम्मच हम तेल डालेंगे। तो तेल हल्का सा जैसे गर्म हो जाएगा तो हम मूंगफली डालकर इसे हमें मीडियम फ्लेम पर रोस्ट कर लेना है। इसे तब तक रोस्ट करना है जब तक कि हमारा मूंगफली अच्छे से चटकने ना लगे। तो इसे हमें लगातार चलाते रहना है इसी तरह से। और देखिए हमारी मूंगफली अब अच्छे से रोस्ट हो चुकी है, चटकने भी लगी है। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे ना, हरी मिर्च जो लिया था ना, हरी मिर्च को डाल देंगे। तो चार हमने हरी मिर्च डाला है और करी लीफ के पत्ते को निकाल कर इस तरह से हमें और करी लीफ के कुछ पत्ते को हमने डाल दिया है। और यहाँ पर हमने चना दाल जो लिया था, चना दाल को भी डाल दिए हैं और इसे हमें रोस्ट कर लेना है मीडियम फ्लेम पर। और जब अच्छे से सब रोस्ट हो जाएंगे तो यहाँ पर हम इमली डाल देंगे। इमली ज़रूर डालें, इमली से ही इसका स्वाद बहुत ही अच्छा उभर कर आता है। और इमली ना हो तो आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं। और सभी को मिक्स करने के बाद यहाँ पर अब हम नारियल डाल देंगे। तो नारियल को हमें ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, बस एक से दो मिनट इसे रोस्ट करना है और अच्छे से मिक्स करते हुए इसे रोस्ट कर लेंगे। तो रोस्ट हो चुका है, अब हम इसे नीचे उतार लेते हैं। गैस का फ्लेम को बंद कर दे के इसे हम ठंडा कर लेंगे, तब पीसेंगे। तो देखिए हमने मिक्सर के जार में इसे ऐड कर दिया है। और यहाँ पर हम डालने के बाद टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे और फिर पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम नमक डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग और फिर आधा कप यहाँ पर पानी डालकर इसका हमें स्मूथ सा चटनी जैसा पेस्ट बना लेना है। तो इसे पीस लेते हैं। तो देखिए हमारी अब चटनी पिस चुकी है और ये बनकर तैयार हो गई है। तब इसे हम बाउल में सर्व कर लेते हैं और इसमें अब हम तड़का लगाएंगे। तो तड़का लगाने से स्वाद और भी उभर कर आता है। तो देखिए हमारी नारियल की स्वादिष्ट चटनी बन गई है। अब इसमें तड़का लगाएंगे। तो क्या करेंगे, पहले तड़का पैन में तड़का चढ़ाएंगे। तड़का पैन में हमने एक चम्मच देखिए सरसों तेल डाला है। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो एक चम्मच हमने काली वाली राई और एक चम्मच हमने उड़द दाल डाला है। दोनों जैसे ही चटकने लगेंगे तो यहाँ पर हमने दो लाल मिर्च और कुछ करी लीफ के पत्ते को डाल दिया है। और डालकर अब हम तड़का लगा लेंगे चटनी में।
और लीजिए हमारी साउथ इंडियन स्टाइल में इडली डोसे वाली चटनी अब बनकर पूरी तरह से तैयार हो चुकी है और काफ़ी मज़ेदार बनी है। तो आप भी इसे ट्राई ज़रूर करें। आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएँ और वीडियो अच्छी लगती है तो दोस्तों में, फैमिली में भी शेयर करें और एक प्यारा सा लाइक भी ज़रूर करें। तो आप कब बना रहे इस चटनी को ज़रूर बताएँ। तब तक के लिए बाय, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो पर।